पेगोर मार्ग शहर का सबसे व्यस्ततम मार्ग है यहां सुभ़ से लेकर शाम तक शहरवास्यों का आना जाना लगा रहता है लेकिन वाहन पार्किंग नहीं होनी की वजह से आई दिन जाम के इस्थती बन जाती है और यातायाद भी बाधित होता है पुर्व में नगरपाली क द्वारा वाहन पार्किंग के लिए मीना बाजार से गुम्टियों का अतिक्रमन हटा कर उन्हें जैसे स्पार्क में व्यापार करने की अनुमती दी गई थी और उक्तिस्थान पर वाहन पार्किंग की व्यवस्था भी की गई थी परंतो यह व्यवस्था चंद महिनों तक चली और वापस शहर के टेगोर मार्ग पर ही दो पहियां एवं चार पहियां वाहनों की पार्किंग होना शिरू हो गई इधर नगरपाली का द्वारा हटाई गई गुंटी के संचालों को द्वारा उक्तिस्थान पर ही ठेले लगा कर व्यापार प्रारंब कर दिया गया जिसकी चलते अब वाहन पार्किंग की समस्या जस के तज बनी हुई है हाला की यतायात विभाग द्वारा बेतर्तिब खड़े वाहनों पर कारिवाही तो की जाती है परन्तु इका दुक्का वाहनों पर ही कारिवाही होने से वाहन चालकों में भी आक्रोश बना हुआ है टेकोर मार्ग पर कई वाहन ऐसे हैं जो लंबे समय से वही खड़े हैं उन पर धूल भी जम रही है परन्तु उन वाहन चालोकों पर यातायात विभाग की कोई नजर नहीं है और ना ही नगरपाली का विभाग की ऐसे में शहर के व्यस्ततम मार्ग पर पार्किंग विवस्था नहीं होने के चलते ही यातायात विवस्था तो बिगड़ी हुई ही वहीं आए दिन जाम के अलावा छोटी मोटी दुरगटनाएं भी होती रहती हैं उक्तमामले को लेकर इस्थानिय दुकांदारों द्वारा भी कई बार नगरपाली का और यातायात को अवगत कराया गया परन्तु इस और नगरपाली का और विभाद द्वारा कोई ध्यान नहीं दिये जाने के कारण फुत्पार के अतरिक सडकों पर वाहन बेतर्तीप खड़े रहते हैं